हेलो एवरिवन आज की एविज़े लेक्टे में हम आईपीविश सिक्स अड्रेसिस के बारे में पढ़ेंगे तो जैसे के मिन आउपी वीफॲ ड्रेसिस की टाइमबे देखा था कि जो आईपीविफॲ का अड्रेस होता हो एक थर्टी टू बिट का अड्रेस होता है और और number of addresses क्या होते हैं 2 to the power 32 but जैसे जैसे time बढ़ा number of devices बढ़ी अब number of devices बढ़ रही है तो number of IP addresses जो required है वो भी increase हो रहे है तो यह देखा गया है कि जो IPv4 का address space है वो उन सब के लिए enough नहीं है कि जितने भी devices increase हो रही है जितने भी IP addresses के जुरूत है वो सब IPv4 contribute कर सके तो उसके ल होना दिया गया 1228 bits का तो जो IPv6 का address space होता है उसमें कितने addresses हो जाएंगे simple 2 to the power 128 तो हम यह कह सकते है इसमें it is of 128 bits और 16 bytes and the length of IPv4 address is 4 times the length of IPv4 address तो 4 times जिसके length के increase होने से जो number of address space होता हैं IPv6 के अंदर वो enormous amount के अंदर increase हो जाते हैं so that is IPv6 address which is of 128 bits अब जैसे हमने देखा था कि IPv4 के अंदर different different notations होती है का address space को represent करने की binary होती है dotted decimal होती है ऐसे ही IPv6 के अंदर भी notations है और IPv6 में double dotted decimal notation को use करते हैं for IPv4 compatibility कि ठीक हमने नई device को IPv6 दे दिया बट ऐसा तो नहीं होगा कि इतनी पुरानी devices हैं जिसमें IPv4 चल रहा हूँ IPv6 से communicate नहीं करेंगी तो उसकी compatibility को करने के लिए IPv6 में भी dotted decimal notation दिया गया था तो तो dotted decimal notation में क्या होता है अगर मैं एक IPv6 का address लिखता हूँ dotted decimal में तो कुछ इस तरह से आपको दिखेगा तो इसमें कितने होंगे इट विल हैफ दीज मैनी नंबर्स तो एक तरह से बहुत ज़्यादा नंबर होंगे जिनको याद करना पड़ेगा तो एक तरह से ये एक optimized approach नहीं है लिखने के लिए बट इसमें कितने नंबर हो गए एक दो तीन चार पांच छे साथ आट आट तो इसमें कितने नंबर हो गए आट नो दस क्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सूला सो 16 डिजिट्स और 16 नंबर्स आर यूज तो रिप्रेजेंट एन आई पी वीशिक्स एड्रेस इन डॉट डॉटेड़ेसिमल और यह से यूज उज उता है फोर आई पी वीशिक्स के अड्रेस को मोस्ली रिप्रेजे आई मिल रिप्रेसं के एक्साडेसिमल के फ़ॉर्माट में इस उस तो मेग दे द्रेस मोर रिडेबल अड्रेस बहुत इसली रिडेबल होता है एंड इन इन दिस नुटेशन बार बित साट इंटो एट सेक्शिं जैसे यहां पर 16 थी वो एट में डॉटे ओंगी each of two bytes in length and two bytes in hexadecimal require four hexadecimal digits यानि four digits के eight numbers colon hexadecimal होते हैं जैसे अगर मैं एक sample लिखता हूँ IPV6 का address तो कुछ इस तरह से आपको दिखेगा अब hexadecimal के अंदर alphabets भी use होते हैं और इसमें हर number एक दूसरे से एक colon से separate होता है जैसे dotted decimal में decimal से separate होता है और इसमें colon से separate होता है तो इस तरह से आप देख सकते हैं कितने number लिखे हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ और हर में कितनी हैं four hexadecimal digits और हर hexadecimal digit कितनी कितने के बदाबर two bytes तो total कितना होगे 16 bytes का एक दूसरे तो इस इस आठ टू दिफरेंट notations अब इसमें कंसेप्ट आता है जिसको हम बोलते हैं abbreviation और इसी का ही एक और नाम है जिसको कहते हैं zero compression इसी का ही एक नाम है that it is a technique abbreviation is a technique to reduce the length of IPv6 address कि IPv6 address की length को और भी जादा गर हम reduce कर दें तो उसको हम कहते हैं abbreviation और ही होता क्या ऐसे it is done by omitting or removing the leading zeros of a section कि जितने भी leading zeros हैं अगर मैं उनको हटा दूँगा तो वो small address बन जाएगा इसमें एक note करने वाली बात है कि सिफ leading zeros को ही drop कर सकते आप trailing zeros को drop नहीं कर सकते and this is also called as zero compression क्योंकि हम zeros को अटा रहे हैं zeros को compress कर रहे हैं इसलिए इसको zero compression भी बोलते हैं तो एक इसका मैं example लेता हूँ और इसका देखते हैं कि इसमें हम कैसे abbreviation कर सकते हैं तो सपोज एक IP address कुछ इस तरह से है fdc colon 0074 colon 1234 colon एक और बार 1234 देन अगें और लास्ट आल है f f f and 0 ठीक है तो यह IP address है एक IP v6 का address है और इसको मुझे आप compress करना है तो अब इसमें तो सबसे पहले तो आपको leading zeros पता करनी है जिसने यहाँ पे कोई leading zero है यहाँ पे कोई leading zero है यह दो leading zeros है यहाँ पे leading zeros है चारो leading zeros तो नहीं हो सकती तो कौन सी leading zeros होंगी यह 3 ठीक है यह आपको ध्यान रखना है ऐसे इसमें कौन सी leading zeros होंगी यह 3 यहाँ पे यह 3 आप चारों को नहीं हटा सकते इन 4 में से maximum जो zeros हट सकते हैं आप वो देखोगे यहाँ पे कोई leading zero है नहीं देखो zero है बट वो leading नहीं है याईनि यह क्या trailing किसी के बाद आ रही है यहाँ पे कितनी हट सकती है यह 3 यहाँ पे कोई हट सकती है यह भी trailing zero है ठीक है तो यह भी नहीं है आप reduce कर सकते तो जब आप इनको omit कर दोगे let us say like this और यहाँ पे मैं लिखता हूँ omitting these zeros इन zeros को हम omit out कर रहे है तो हमें क्या मिल जाएगा fdec colon simple अब यहाँ पे कह रहाँ जाएगा 74 colon 0 colon 0 colon 0 then colon b0 ff colon 0 colon ff 0 तो इतना address बज़िगा और यह जो address है दिस एड्रेस विल बी कॉल्ड एज एब्रिविएटिड एड्रेस ठीक है अब आप इसको और भी जाता है अब्रिविएट कर सकते हों और भी जाता है अब्रिविएट करने के लिए आपको इन इन जीरोस को हटाके इनकी जगे एक सेमी कॉलन लगाना पड़ेगा ठीक है वो चीज भी आप कर सकते हैं अब्रिविएट करता हूं तो मुझे फाइनल आंसर कुछ इस तरह से मिलेगा fdec colon 74 colon धेन कॉलन और यह जो है इन जीरोस का गैप को शो करेगा b0ff colon आप इस को नहीं इटा सकते हैं को की combination जीरोस को हम reduce कर सकते हैं 0 colon fff 0 यह जो part है, this will show the gap. So this is how the IPv6 address is abbreviated. और abbreviation का मतलब है, IPv6 का address को छोटा करना, small करना. Now let us see different types of address spaces in IPv6. तो सबसे पहला है unicast address. अब unicast में uni का मतलब single. So it defines a single interface और computer. जैसे कि अगर एक यह source है, तो एक destination होगा. और जब यह source using IPv6 unicast address एक packet भेजेगी, तो वो एक particular destination के लिए ही intended होगा. So the packet sent to a unicast address will be rooted to the intended PC और recipient. कि with the help of some router, यह packet इस particular destination के पास ही जाएगा. तो यह unicast addressing होती है. अब इसमें multicast address. These are used to define a group of computer और host. जैसे कि अगर यहाँ पर कुछ computers हैं, let's say computer A, B and C. और यह computers किसी एक group का part है. ठीके? और यहाँ पर एक router है, suppose, जो इस group को packets को forward करता है. तो अब क्या होगा? एक जो source होगा, वो एक packet बेजएगा, using IPv6 multicast address. और वो multicast address किसके लिए? इस डिफाइंड फॉर all the systems which are present in this particular group. suppose यह एक group है. तो जो packet जाएगा यहाँ से, वो packet इस router के पास जाएगा, और router कास को कि multicast address के corresponding इनकी individual addresses है, यह packet A को भी जाएगा, C को भी जाएगा और B को भी जाएगा. तो आपको यह ध्यान रखना है कि multicast में packet group के सारे members को receive होता है. तो यह important है that, in this, each member of the group receives the packet. ठीक है? Now, the third type is anycast address. Anycast में भी एक group होता है, for example, यहाँ पे, कुछ group के members मैं मैं बना देता हूँ, A, B, और C, और यह आपस में connected है. Then, we have our router. एक router है. और यह router इस पूरे group को control कर रहा है, connect कर रहा है, to the internet. ठीक है? अब इसके बाद यहाँ पे एक source है. अब anycast में क्या होता है? जब source एक packet भेजता है, IPv6 anycast address को use करके, तो वो होता किसके लिए? वो होता है पूरे group के लिए ही. So, it defines a group of nodes of computer that shares a single address. तो यह packet गया यहाँ से, it is intended for entire group. सब के लिए होगा. But, इसमें packet सबको नहीं मिलेगा. इसमें packet किसको मिलेगा? जो nearest है. Any one of them. That is why anycast. इन में से कोई सब ही एक. तो जब packet जाएगा router के पास, router out of all these computers, decide करेगा कि कौन सा computer सबसे पास है. यह एक तरीका है anycast address को solve करने का. तो router इस packet को जो सबसे पास है. For example, A, A के पास भेज़ देगा. तो यानि इस पूरे group में से, किसी एक computer को यह packet मिल जाएगा. इसलिए सो कहते है, anycast address. तो यहाँ पर लिख सकते हो, packet is delivered to only one member of the group, which is the most reachable one or the nearest. जो सबसे ज़्यादा पास है, या फिर सबसे easily reachable है. तो यह हो जाएगा anycast address. उसके बाद हमारे पास broadcasting है, multi-casting. IPv6 does not support broadcasting, या फिर does not define broadcasting. but, जो multi-casting हमने देखी थी यह, it is considered as a special case of multi-casting. जो broadcasting है, वो एक multi-casting है, special case consider होती है. तो यह different type के address space है, IPv6 में. अब IPv6 में एक और address space होता है, जिसको हम बोलते है, reserved addresses. इसमें एक और होता है, जिसको हम बोलते है, reserved addresses. जिसे reserve हैंए, अब इसमें जो important बात है, वो यह है कि जो address होता है, इसमें, reserved addresses का, that starts with, that starts with, eight zeros. तो जो reserved addresses हैं, वो start होगा eight zeros. ठीक है? So, these are the different address spaces of IPv6. अब एक बात देख लेते हैं, IPv6 protocol के packet का format. So, IPv6 का जो protocol है, यह हम कहेंगे IP datagram जो होता है, IPv6 का datagram जो होता है, उसमें सबसे पहले तो होता है, एक header आपका, base header, और उसके बाद होता है, payload या फिट डेटा जो transmit हो रहा है. ठीक है? So, यह होता है, 40 bytes का, पेलोड आपका, वेरी कर सकता है, अप्टू 6535 bytes तक, अप्टू 65535 bytes तक पेलोड वेरी कर सकता है, अब जो इसमें main है, वो होता है, main इसमें होता है, header का format, कि जो IPv6 का header है, उसमें कौन-कौन सी different fields होती है, तो वो अब हम देखेंगे, इसके base header का format, different-different fields कौन-कौन सी है, IPv6 के अंदर, ठीक है? So, now let's see, different fields of IPv6, base header format, तो जो सबसे पहला है, वो तो होता है version, then we have the traffic class, उसके बाद है flow label, ठीक है? So, यह होता है 4 bits का, यह 8, और यह, होता है हमारा, 20 bits का, ठीक है? इसके बाद होता है, यहाँ पे पे लोड लेंथ, नेक्स्ट हेडर, और यहाँ पे होती है, हॉप लिमिट, तो जो पे लोड की लेंथ होती है, वो होती है 16 bits की, नेक्स्ट हेडर होता है 8 का, और जो हॉप लिमिट होती है, वो भी 8, इसके बाद होता है, यहाँ पे सिंपल सोर्स एड्रेस, जो आईपी वेशिक्स के फॉर्मेट में हम लिखते हैं, और डेस्टिनेशन एड्रेस, यह भी आईपी वेशिक्स के फॉर्मेट में ही लिखा जाता है, ठीक है, आप इसमें जो लिखने वाली चीज़ें, जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए, सबसे पहले तो जो वर्जन है, वर्जन सिंपली डिफाइन्स, version simply defines the version number of IP तो IPV6 के case में जो इस field की value होती है वो होती है 6 इसके बाद हमारे पास है traffic class traffic class जो use होता है it is used to distinguish different payloads or different requirements so distinguishing different payloads कि किस type का data हम बेज रहे है उसको distinguish करने के लिए traffic class यूज होती है then we have this flow label flow label simple अगर आप किसी data के flow को control करना जाते है उसको कुछ special आप information देना जाते है तो flow label से दे सकते हूँ so it is used to provide special handling to a particular for a particular flow of data provide special handling for particular flow of data or feedback या या फिर फिर पर पटिक्लर data flow इसके पाद सिंपल पे लोड लेंथ होती है तो payload length is length of the IP datagram excluding the header तो payload length क्या हो गई length of length of IP datagram minus length of base header तो मतलब जितनी length का ये वाला part होगा वो आपका payload length के अंदर value जाएगी इसके बाद होता है मार पास next header next header का मतलब है it defines the header that follows the base header in the datagram मतलब base header के पास कौन सा header होगा वो next header बताता है जैसे for example अगर मैं इसके अंदर different codes होते है for example 0 code का मतलब होता है ICMP header है ऐसे ही यहाँ पे code sorry this is for code number 2 ऐसे ही यहाँ पे अगर code आपने लिखा है 6 इसका मतलब होता है TCP header है code number 17 UDP header so I said different different headers के जो code होते है वो हम यहाँ पे लिखते है then hop limit is simple it is used for time to leave कि कितनी maximum hops तक ये packet जाएगा अगर आपने इसकी limit set कर दिये 4 that means ये 4 hop तक ही जाएगा उसका अगर ये destination पे नहीं पहुंचा तो इस packet को हम discard कर देंगे so it is used for time to leave then source and destination headers are self-explanable so this is the complete header format of IPv6 so अब देखते हैं कि IPv6 के अंदर changes क्यों हुए थे तो ये reason से जिसके कारण IPv6 के अंदर changes हुए थे और हम इसको ये भी कह सकते हैं कि जो changes IPv6 के अंदर हुए तो सबसे पहला है larger address space अब IPv6 में कितना address space होता है 2 to the power 128 IPv4 में कितना होता है 2 to the power 32 तो हम देखें कि कितना address space बड़ा हमारे पास तो हम कह सकते हैं सिदा सिदा हमारे पास 2 to the power 96 times more addresses है than IPv4 ठीक है इसने इतना ज्यादा address space को ये suddenly increase कर दिया उसके बाद है इसमें better header format तो IPv6 के अंदर जो header का format है उसमें आपने देखा होगा that options are separated from base header तो ये इससे क्या होता है कि जो आपका header का format है वो ज्यादा बहतरी इन बनता है ज्यादा अच्छा मनता है the options are separated from base header ठीक है then we have new options कुछ नहीं options डाली गई थी for additional functionalities IPv6 में अब ये जवाला जो part है basically आपके theory exams के लिए काफी important है क्योंकि जब IPv6 के बार में आप लिखोगे तो आप इन सब points को mention कर सकते हो then इसके अंदर extension के लिए possibility होती है that it is designed to allow the extension of the protocol if required by new technologies or applications so it allows the extension of protocol इसके बायदर support for resource allocation IPv6 में generally हम type of service field को use करते है और इसके अंदर दो नई fields को लाया गया है एक तो है traffic class traffic class और एक है flow label जैसे कि हमने अभी देखा IPv6 के जो base header के format में यह दो नई fields को introduce किया गया and these two fields are basically used to request special handling of the packet so यह दो fields के सिलिए होती है for special handling of the packet ठीके so इस इन दो fields की मदश से हम कह सकते है कि एक support है for resource allocation then finally the support for more security अब जो IPv6 में encryption and authentication use होता है there are encryption and authentication options जो security को और भी ज़्यादा increase कर देता है so these are the changes in IPv6 so this is all for this particular video in the next video we will see what are the different strategies of transition from IPv4 to IPv6 and also we will see in that video the difference between IPv4 and IPv6 thank you for watching the video please subscribe to my youtube channel for more such tutorials thank you